नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं buxar खबर डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है। हेडलाइंस के प्रायोजक हैं एलेन सोली, पीपी रोड, पुरानी कचहरी के सामने चर्च मार्केट बक्सर। मिल रहा अच्छी खरीद पर प्यारा उपहार। राज कोचिंग सेंटर, नगर परिषद कार्यालय के ठीक पीछे बिहार बोर्ड सीबीएसई इंटरमीडिएट के नए सत्रों में नामांकन शुरू करें संपर्क। नजर डालते हैं प्रमुख सुर्खियों पर। प्रेम विवाह का दुखद अंत, दुनिया को अलविदा कह गया जोड़ा। गंगा दशहरा पर आयोजित महाआरती में शामिल हुए हजारों लोग। खाद की बिक्री पर रहेगी नजर, पंचायत स्तर पर बनेगी निगरानी टीम। स्वर्ण व्यवसायी को लगा दो लाख का चूना, डिक्की तोड़कर गहने ले भागे चोर। डीएम की जांच में पकड़ी गई सड़क निर्माण की गड़बड़ी। जिला परिषद के सदस्यों ने जलाया स्वास्थ्य विभाग का पुतला। शिक्षित बेरोजगार ऑटो संघ के अध्यक्ष का निधन, जताया शोक। जिले की सैंतालीस पंचायतों में जल्द होगा कूड़े का उठाव। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक। कामधेनु नेक्स्ट, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। जिंदगी में कब कहाँ क्या हो ये आप कह नहीं सकते, समझ नहीं सकते। एक बड़ा ही दुखद मामला आज शुक्रवार की सुबह सुबह इटाढ़ी थाना क्षेत्र के खनिता गांव से सामने आया। वहां आठ माह पहले शादी करने वाले दिनेश चौहान और उनकी पत्नी फूलवंती, दोनों की उम्र महज बीस से तेईस वर्ष के आसपास थी। इन लोगों ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। इन दोनों ने आठ माह पहले प्रेम विवाह किया था। परिवार के सदस्यों ने इस युवक को घर से निकाल दिया था। हालांकि वह अपने ही घर के एक दूसरे कमरे में रह रहा था। बीते दिन गुरुवार को जब पूरे दिन कमरे का दरवाज़ा नहीं खुला तो शाम में परिजन अंदर झांकने गए तो जाकर के जो नज़ारा देखा तो सब अवाक रह गए। पुलिस को सूचना दी गई। आज सौ शुक्रवार को सदर अस्पताल लाया गया, जहां इनका पोस्टमार्टम हुआ। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, बक्सर में गंगा दशहरा के मौके पर बीते दिन गुरुवार की शाम रामरेखा घाट पर भव्य आरती का आयोजन हुआ। आप यह नज़ारा देखेंगे और उसकी कुछ खूबसूरत तस्वीरें भी जहां हमने आपके लिए सहेजी हैं, तो आप इसे देखकर कहेंगे यह मिनी काशी नहीं अब बड़ी काशी हो गई है, क्योंकि उस काशी में तो हंगामा है लेकिन अपने यहाँ शांति है।
बहरहाल आप यह नज़ारा देख लीजिए और इन खूबसूरत तस्वीरों को भी देख लीजिए। पूरे दिन गंगा दशहरा को में रामरेखा घाट पर श्रद्धालुओं का आना जाना लगा रहा। गंगा स्नान करने वाले लोग, शाम में दीपदान करने वाले लोग, सभी श्रद्धालु तरह तरह के दूर दूर से, गाँव से लोग, महिलाएँ, बच्चे, बूढ़े सभी इस उत्सव में शामिल हुए। इतना ही नहीं, नमामि गंगे समग्र गंगा अभियान के तहत भी तरह तरह के कार्यक्रम आयोजित हुए। हरिशंकर गुप्ता ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया, उन लोगों ने भी रामरेखा घाट पर स्वच्छता अभियान भी चलाया और मां गंगा की आरती भी की। हालाँकि यह आपके सामने का यह पूरा दृश्य रामरेखा घाट बक्सर का है, जिसकी भव्यता बीते दिन देखते ही बन रही थी। अब रुख करते हैं बुलेटिन की तीसरी सुर्खी की तरफ। जिलाधिकारी अमन समीर की अध्यक्षता में उर्वरक निगरानी समिति की बैठक हुई। खरीफ का मौसम सामने है, धान की के बिचड़े खेतों में डाले जा रहे हैं, जल्दी रोपनी का समय आ जाएगा। इस बीच उर्वरक की किल्लत नहीं हो, इसको लेकर जिला परिषद के अध्यक्ष विद्या भारती, डुमरांव के विधायक अजीत कुशवाहा, जिलाधिकारी अमन समीर ने तरह तरह की चर्चाएँ की। इसकी विस्तृत खबर आप हमारी buxarkhabar डॉट कॉम साइट पर देख सकते हैं, जिसमें खाद की उपलब्धता पर बेहद चर्चा हुई। जिले को पच्चीस हज़ार एम टी यूरिया मिल रही है, लेकिन प्रशासन का कहना है यहाँ पैंतीस हज़ार एम टी यूरिया भेजी जाए। इसकी विस्तृत चर्चा फिर हम आगे करेंगे। बुलेटिन की चौथी सुर्खी, राजपुर प्रखंड मुख्यालय पर बुधवार की शाम कमला ज्वेलर्स के रंजन सेठ के साथ अजीब घटना हो गई। वे दुकान बंद करने से पहले बाइक की डिक्की में एक लाख अस्सी हजार रुपये के आभूषण रखकर बगल की दुकान पर दवा लेने गए थे, तभी चोरों ने डिक्की तोड़कर पूरा माल गायब कर दिया। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, डीएम अमन समीर बुधवार के साप्ताहिक जांच अभियान के दौरान चक्की प्रखंड मुख्यालय पहुंचे थे। उन्होंने वहां निर्माण में गड़बड़ियां देखी। इसकी हम थोड़ी सी आपको विस्तृत जानकारी दे देते हैं। शिवपुर दियरा से विशेश्वर डेरा एवं चक्की से जवही जाने वाली सड़क का डीएम ने निरीक्षण किया। दोनों जगह उन्होंने गड़बड़ी देखी। जहां पीसीसी ढलाई हो रही थी वहां तो मानक की सीधे सीधे अनदेखी की गई थी। जिलाधिकारी ने ग्रामीण विकास अभिकरण डुमरांव के अभियंताओं को कहा, इसे तोड़कर नया बनाओ। साथ ही वे चक्की के प्रखंड अस्पताल भी गए, वहां जाकर दवा का स्टॉक भी चेक किया। आप इस तस्वीर में देख रहे हैं, पसीने से तरबतर जिलाधिकारी, लेकिन काम में कोई परहेज नहीं। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, जिला परिषद के सदस्यों ने बीते दिन गुरुवार की शाम नगर थाना वीर कुंवर सिंह चौक के समीप स्वास्थ्य विभाग का पुतला जलाया। कुछ दिन पहले राजपुर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण करने गए जिला परिषद के सदस्यों और कुछ पंचायत प्रतिनिधियों पर एफआईआर हुई है, उसी को लेकर विरोध प्रदर्शन का सिलसिला जारी है। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, शिक्षित ऑटो बेरोजगार संघ के अध्यक्ष लल्लू प्रसाद गुप्ता का निधन हो गया है, जिनकी तस्वीर आप यहाँ कोने में देख रहे हैं। शुक्रवार को इनके निधन पर संघ के सदस्यों ने स्टेशन पर शोक सभा का आयोजन किया। सभी ने उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि दी। लंबे समय से वे ऑटो संघ का नेतृत्व कर रहे थे। बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है। चलते चलते आपको हम बता दें, जिले की सन फोर्टी सेवन सैंतालीस पंचायतों में जल्द ही कूड़े का उठाव होगा। इसके लिए डीडीसी महेंद्र पाल ने बीते दिन गुरुवार को संबंधित प्रखंडों के बीडीओ और मुखिया के साथ बैठक की। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxar खबर। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।